अस्सलाम वालेकुम। Welcome to JAFARSIR'S E-CLASS JEC। Jafar sir के ई क्लास जेईसी में आपका इस्तकबाल है, स्वागत है, वेलकम, खुशामदीद। आज हम इस वीडियो में Diksha app Nishta training module 6 के Questions and Answers यानी सवालात के जवाबात का मुताला करने जा रहे हैं। और इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर लाइक करें, दूसरों को शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करके आगे के अपडेट्स वीडियो लेते रहें। इंशाअल्लाह आगे भी हम इसी तरह से एजुकेशनल वीडियो बनाते रहेंगे। तो चलिए आज हम इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए, ये निष्ठा का इंटरफेस है, सरेवर्क है। इस पर इसका full form National Initiative for School Heads and Teachers Holistic Advancement, इसका फुल फॉर्म दिया गया है। ये जो पांचवा, माफ़ कीजिए, छठा मॉड्यूल है, बुनियादी ज़बान और ख्वांदगी, मराठी में जिसे पायाभूत भाषा आणि साक्षरता कहते हैं, उसका ये खुलासा है, यहाँ दिया गया है। देखिए, बुनियादी ख्वांदगी, ज़बान और ख्वांदगी, पढ़ना लिखना, अदब अतफाल, इसका भी आप मुताला करें तो आपको और भी आसानी होगी आपका पेपर सॉल्व करने में। तो देखिए, सबसे पहले ये पहला सवाल है, उस्ताद की ज़बान के क्लासरूम में डैश डैश के लिए बच्चों को काफ़ी मौका देना चाहिए। तो डायरेक्ट हम जवाब पे आते हैं। इसका जवाब है ऑप्शन नंबर 4, खुद इजहार राय का, यानी ख़ुद की इजहार राय का मौका देना चाहिए। उसके बाद दूसरा देखते हैं हम सवाल, पढ़ने और लिखने की सरगर्मियाँ, जिसमें ऑप्शन नंबर 2 यानी ऑप्शन मुतबादिल नंबर 2, एक दूसरे के मुतवाज़ी वाक़ होती हैं, यानी पढ़ने और लिखने की जो सरगर्मी है वो एक दूसरे के मुतवाज़ी हैं। सवाल नंबर 3 है, वो बच्चे जिन्हें बुनियादी ख्वांदगी और अदद शनासी की बामायनी महारतें मिलती हैं, तो उसका जवाब है तमाम ग्रेड में बेहतर आमोजिशें आमोजिशी सतहों पर होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर 2।
उसके बाद का सवाल है, उस्ताद को तुलबा को फ़ोनिक्स से मुतारफ़ कराने की ज़रूरत है, तो क्यों ज़रूरत है? उस यानी कब ज़रूरत है? तो उस वक्त जब बच्चे ज़बान की मैकेनिकी पहलू को जानने के लिए तैयार हो। ऑप्शन नंबर एक इसका जवाब है। उसके बाद हम दूसरे सवाल पे आते हैं, लिखने का अमल पढ़ने के मुतवाज़ी वाक़ होता है क्योंकि, इससे पहले के सवाल में हमने देखे कि पढ़ने लिखने की सरगर्मी कैसी है, तो वो मुतवाज़ी है और उसका जवाब हमें इस सवाल ही में ही मिल जाता है। लेकिन इसका वो क्यों है, तो वो इसलिए है कि इसका जवाब है मुतबादिल नंबर एक, दोनों बाहमी मरबूत हैं, यानी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। उसके बाद का सवाल है, क्लासरूम में दिखाई जाने वाले मुतालियाती मवाद को होना चाहिए, यानी कैसा होना चाहिए? तो उसका जवाब ऑप्शन नंबर एक है, मुतबादिल नंबर एक, इतनी ऊंचाई पर जहां बच्चे उन्हें आसानी से छू और पढ़ सकें। तीनों भी ऑप्शन नीचे के जो है वो रॉन्ग है, गलत है, पहला सही है। उसके बाद का सवाल है, आमोजिश ज़बान में दरमियानी वक्फे वक्फ़ा क्या होता है, यानी दरमियानी वक्फ़ा क्या है? तो उसका ऑप्शन नंबर एक है जवाब, इजहार के ख़ुद मुक्तफ़ी निज़ाम की तश्कील, यानी ख़ुद का यानी इजहार ख़याल यानी बच्चा आज़ादी से आज़ादाना तौर पर दे सके। उसके बाद का सवाल है, दुनिया के बारे में बच्चों के डैश की तश्कील में ज़बान कलीदी किरदार अदा करती है, है ना, डैश की तश्कील में, तो किसके तश्कील में? इदराक, यानी इदराक यानी समझ, समझ की तश्कील, ये होना ज़रूरी है। तो इसका जवाब ऑप्शन नंबर तीन है। अब ये जवाबात अच्छी तरह से जहन नशीन कर ले, क्योंकि इस पेपर में, इस क्विज़ में या इस जांच में पूरे मुकम्मल बीस सवालात है। बीस में से कम से कम हमें चौदह के जवाब सही देने आना चाहिए, तो ही हमारा सर्टिफिकेट जनरेट हो, होता है, वरना नहीं होता है। और अगर किसी को कम नंबर मिलते हैं फर्स्ट आइटम में तो वो दूसरा आइटम भी यानी जो है कोशिश कर सकता है, लेकिन तीसरे आइटम की गुंजाइश नहीं है, सिर्फ दो मरतबा ही चांस दिया गया है। इसलिए अब देखिए आगे के सवाल पे आते हैं। आमोजिश ज़बान में सयाक अहम है क्योंकि ये बच्चों की मदद करता है। तो इसका जवाब है ऑप्शन नंबर तीन, मुतबादिल नंबर तीन, मखसूस लफ्ज़ के मायने को गिरफ्त में लेने में, यानी क्यों कहीं में मदद करता है, क्यों मदद करता है वो?
कि मखसूस लफ्ज़ के मायने को गिरफ्त में लेने में। इसके बाद का सवाल है, बच्चे की ज़बान महज़ आमोजिश का वसीला नहीं होती, बल्कि ख़यालात, डैश और इख्तरा का इजहार भी है। तो वो डैश में है ऑप्शन नंबर एक, मुतबादिल नंबर एक, तख्लीकियत और इख्तरा का इजहार भी है। इस तरह से मुतबादिल नंबर एक इसका जवाब है तख्लीकियत। उसके बाद का सवाल है, ख्वांदगी की आमोजिश है है ना? यानी ख्वांदगी की आमोजिश है तो क्या है यानी ख्वांदगी की आमोजिश कैसी है, क्या है? तो ये एक पेचीदा तरक्कियाती अमल है। ऑप्शन नंबर, मुतबादिल नंबर तीन इसका जवाब है कि ये एक पेचीदा और तरक्कियाती अमल है। ऊपर के दो और नीचे का एक, ये दोनों भी नहीं है, बल्कि ये एक पेचीदा तो अमल है लेकिन तरक्कियाती है। अब तरक्कियाती है लेकिन आसान नहीं है, ये एक पेचीदा और तरक्कियाती अमल है। उसके बाद का सवाल है, खामोश वक्फ़ा क्या है? तो उसका जवाब है मुतबादिल नंबर दो, ख़ुद तय करदा आमोजिश की मुद्दत। ये जो है खामोश वक्फ़ा है। उसके बाद का सवाल है, कसीर लिसानी बच्चों को फ़ायदा मिलता है। तो उसका जवाब है ऑप्शन नंबर, मुतबादिल नंबर दो, तामीरी और तनकीदी मुफक्किरीन होने का। उसके बाद का सवाल है, बच्चे ख्वांदगी की बुनियादी बरसों में क्या करते हैं? तो देखिए उसका मुतबादिल नंबर दो जवाब है, अपने गिरदोपेश की दुनिया को दरियाफ़्त करने के लिए पुरतजस्सुस। उसके बाद का सवाल है, क्लासरूम में मतबुआ मवाद से भरपूर माहौल को करार दिया जाता है। तो इसका जवाब है मुतबादिल नंबर तीन, अदब अतफाल, चार्ट, बच्चों का काम, कहानियाँ। इसके बाद का सवाल है, ज़बान के क्लासरूम में मुतबादिल जवाब वाली हिदायत लाजमी किरदार अदा करती हैं क्योंकि ये, इसका मुतबादिल नंबर तीन जवाब सही है, ये बच्चों को अपनी वाकफ़ियत और तजुर्बे को वसी करने में मदद देती है। यानी अगर हम जो है ज़बान दानी का पीरियड है, यानी उस क्लासरूम में यानी जो है ये सवाल इस तरह से है कि मुतबादिल जवाब वाली हिदायत, यानी अब जो है एक सवाल किए हैं और उसमें यानी वो एक मखसूस जवाब नहीं है बल्कि उसके मुतबादिल है, यानी ये भी जवाब हो सकता, ऐसा भी हो सकता और ऐसा भी हो सकता। तो उसमें अपने यानी बच्चा जो है, जो बच्चों को जो वाकफ़ियत है यानी अपने साबिक़ इल्म से, तो उससे यानी वो जवाब देंगे और अपने तजुर्बे को वसी करने में इन्हें मदद मिलती है, ऐसा इसका मतलब है। इसके बाद है मतबुआ मवाद से भरपूर माहौल लाजमी है। मतबुआ बोले तो छपा हुआ, प्रिंटेड, है ना। तो प्रिंटेड मवाद जैसा कि हम देख रहे हैं डिजिटल क्लासरूम्स वगैरह क्या यानी कहा जा रहा है, तो इस तरह का जो मवाद है तो उससे क्या हो रहा है, भरपूर मवाद लाजमी है क्योंकि ये मदद करता है। कै में मदद करता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर एक, यानी मुतबादिल नंबर एक, समझ कर पढ़ने के लिए तहरीक नफ्स में। उसके बाद है सवाल, ज़बान बामानी पैगामात की तरसील करनी आ, है, करनी है नहीं होना चाहिए, करती है अगर वो कैसी हो, तो उसका सही जवाब है मुतबादिल नंबर दो, वाज़ेह हो। अगर वो वाज़ेह हो तो वो तरसील करेंगी, अगर और वाज़ेह नहीं तो तरसील नहीं कर सकती। उसके बाद सवाल है, ज़बान के वकूफ़ी पहलू का इर्तिकाज़ होता है, तो उसका सही जवाब है मुतबादिल नंबर तीन, ज़हनी अमल और तदाबिर पर। उसके बाद सवाल है, आज़ादाना मुताला क्या है? मुक्त वाचन क्या है? आज़ादाना मुताला क्या है? तो इसका जो इधर देखिए, मैं यहाँ पर कंफ्यूज रहा, इससे पहले भी हमने जो मॉड्यूल नंबर पाँच में देखी इसी तरह के यानी उसमें दो जवाब दे दिए गए थे। अब जवाब नंबर मुतबादिल नंबर दो भी देखिए, जब उस्ताद कम से कम मदद दे, और मुतबादिल नंबर चार है जब उस्ताद कम से कम मदद फराहम करे। अब हमने ये डाले हैं तो मुझे इसमें कंफ्यूज हुआ, शायद इसीलिए वो एक नंबर हमारा भी कट गया हुआ है, हमें बीस में से उन्नीस ही नंबर मिले हैं, तो हो सकता है ये सवाल के जवाब में कुछ गड़बड़ी हो गई है या, या दो जवाबात होने से जवाब नंबर दो सेलेक्ट किया गया हो, ऐसा मुझे लगता है। फिर भी आप भी यानी देखिए, लेकिन हमने इसका जवाब जब उस्ताद कम से कम मदद फराहम करता है ऑप्शन यानी मुतबादिल नंबर चार टिक सेलेक्ट किए थे। तो देखिए इस तरह से ये बीस सवाल थे टोटल, और उसके हमने बीस के बीस जवाब दे दिए। इसके बोले तो कोई जवाब यानी सवाल नहीं छूटा, इसलिए वहाँ पर ज़ीरो है। अब हम सबमिट का भी यानी बटन दबा देते हैं। हम बटन दबाने के बाद जो है देखिए हमें यहाँ उन्नीस, your score is nineteen upon twenty, यानी बीस में से जो है उन्नीस मिले हैं। You can redo यानी और आप इन्हें डबल से यानी कर सकते हैं the assessment to improve your score. अपना स्कोर अगर कम है यानी अपने नंबरात तो उसको इम्प्रूव यानी उसको बढ़ाने के लिए और हम यानी ट्राई कर सकते हैं, डबल से यानी कोशिश कर सकते हैं। अगर हम एग्ज़िट के बटन पर जो है क्लिक करते हैं तो इस तरह का यानी जो है आ जाता है कि मुबारक हो, आपने ये कोर्स कामयाबी के साथ मुकम्मल कर लिया है। इस तरह से ये कोर्स यानी कंप्लीट होता है। अब देखेंगे हम तो इसका हमें सर्टिफिकेट भी आ गया। देखिए आज ही के दिन हमने ये किए है, M H Nishtha F L N S V G template Feb thirteen two thousand twenty two, है ना। आज की तारीख का ये सर्टिफिकेट आ गया है। इसको हमने डाउनलोड भी कर दिया। डाउनलोड करने से पहले का ये इंटरफेस है। इस डाउनलोड होने के बाद देखिए इस तरह से ये सर्टिफिकेट हमें मिल चुका है। ये सर्टिफिकेट आ गया है। आप भी इसी तरह का सर्टिफिकेट हासिल कीजिए। हो सके तो आप ये सवालात जो है ये अपनी नोटबुक में लिख लें। हमें जो है आइंदा मुस्तकबिल में ये जवाबात और ये इसका मुताला यानी काम में आ सकता है और इस तरह से यानी हमारा हमारी स्टडी हो सकती है, मुताला हो सकता है और हमें हमारे शोबे से मुताल्लिक़ मालूमात हासिल हो सकती है और इसी के साथ साथ ये खुशनुमा एक सर्टिफिकेट भी दस्तयाब हो सकता है है ना। तो इस तरह से आप भी यानी कोशिश कीजिए, ये वीडियो को जो है लाइक कीजिए और इस ये वीडियो से आप ज़्यादा से ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो और ये आपके लिए कारामद साबित हो, ऐसी उम्मीद करते हैं। ये वीडियो यहीं पर ख़त्म करते हैं। अपना ख़याल रखिए, हमारे लिए दुआ कीजिए, हम आपके लिए दुआ करते हैं। शाद रहे, आबाद रहे। Bye bye, good bye, have a nice day. अल्लाह हाफिज़।